आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें बताना है कि अगर gametophytic tissue से डायरेक्टली स्पोरोफाइट की डेवलपमेंट हो जाए तो दिए गए ऑप्शंस में से इसे हम क्या कह सकते हैं? अब ये तो हम जानते ही हैं कि किसी भी प्लांट की लाइफ साइकिल में हमें दो तरह के फेज़ देखने को मिल सकते हैं। एक होता है इसका डिप्लॉयड स्पोरोफिटिक फ़ेज़, जिसका काम होता है स्पोर्स प्रोड्यूस करना, और दूसरा होता है gametophytic फ़ेज़, जो कि हेप्लॉयड होता है और ये गैमीट्स की फॉर्मेशन करता है। तो इन दोनों फेजेस के बीच में कैसे ऑल्टरनेशन होती है किसी प्लांट में कि गैमीटोफाइट ने जो हेप्लॉयड गैमीट बनाए फर्टिलाइजेशन के बाद, ये गैमीट जाइगोट बनाते हैं और ये डिप्लॉयड जाइगोट बदल जाता है स्पोरोफाइट में, जबकि स्पोरोफाइट जो है वो रिडक्शनल डिवीजन से या मियोसिस से हेप्लॉयड स्पोर्स की फॉर्मेशन करता है, जो जर्मिनोइट होके gametophytic प्लांट बॉडी बना देते हैं जर्मिनेशन के बाद। तो यहाँ पे कह क्या रहे हैं कि अगर gametophytic tissue से डायरेक्ट स्पोरोफाइट बन जाए, यानी यहाँ पर बीच में जो इंटरमीडिएट प्रोसेस है, हेप्लॉयड गैमीटोफाइट हेप्लॉयड गैमीट बनाएगा, फिर फर्टिलाइजेशन होगी, फिर जाइगोट से स्पोरोफाइट बनेगा एम्ब्रियो बनने के बाद, ये सब होने के बजाय डायरेक्ट स्पोरोफाइट की फॉर्मेशन गैमीटोफाइट से हो रही है। तो इस तरह की प्रोसेस को ऑप्शन ए एपोस्पोरी हम कह सकते हैं। एपोगेमी तब बोलते हैं जब स्पोरोफाइट में मियोसिस के बिना यानी रिडक्शनल डिवीजन के बिना अनरिड्यूस्ड सेल्स डायरेक्टली गैमीटोफाइट की फॉर्मेशन करें। पार्थेनोजेनेसिस हम टर्म तब यूज़ करते हैं जब बिना फर्टिलाइजेशन के या बिना किसी मेल गैमीट के साथ फ्यूज़ किए हुए जो फीमेल गैमीट है या एग है वो डायरेक्टली एम्ब्रियो में डेवलप हो जाता है। और पार्थेनोकार्पी से हमारा मतलब होता है बिना फर्टिलाइजेशन के फ्रूट की डेवलपमेंट, जैसा कि बनाना में हमें देखने को मिलती है। लेकिन अगर गैमीटोफाइट से डायरेक्ट स्पोरोफाइट बन रहा है तो इसे हम ऑप्शन ए एपोस्पोरी का नाम देंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।